आप सभी लोगों ने वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन के बारे में जरूर सुना होगा और आपने ये भी सुना होगा कि जलवायु परिवर्तन के कारण ही आज देख रहे हैं कि कई समस्याएं हमारे सामने खड़ी हुई हैं और कई वैज्ञानिकों ने तो यहाँ भी यहाँ तक कह दिया कि ये जो कोरोना महामारी है ये भी जलवायु परिवर्तन की ही then है। आप समझ रहे हैं? एक समय आप लोग देखा करते होंगे कि जब भी आप स्कूल जाते थे, कॉलेज या फिर घर से निकलते थे तो आपके चारों तरफ आप देखते थे पेड़ ही पेड़ हुआ करते थे। आपने देखा होगा कि कभी इतना पानी हुआ करता, बरसात होती थी कि चारों तरफ पानी ही पानी दिखाई दे रहा होता था। लेकिन आज आप देखिए पूरी तरह से मौसम, जो भी जलवायु परिवर्तन के कारण सब कुछ बदल चुका है। आज आप देखिए ऑक्सीजन की जो मारामारी चल रही है, आप समझिए कि ऑक्सीजन कहाँ से, पेड़ों से कितनी मिलती थी, लेकिन हमने देखा है कि दूसरी तरफ हमने पेड़ों की सफाई कर दी और दूसरी तरफ हम लोगों ने उनकी पेड़ों पेड़ लगाए ही नहीं। आप जानते हैं कि आप लोग जब भी आपके यहाँ खुशी होती होगी किसी भी कारण को लेकर, जैसे मान लीजिए आपका बर्थडे है, बर्थडे है, जन्मदिन है, तो आप लाखों रुपए खर्च कर देते हैं और आप देखते हैं कि एक दिन में सब कुछ खत्म हो जाता है। इसकी जगह आप एक दो पेड़ लगा सकते हैं और आप समझिए कि ये पेड़ तब तक याद रहेगी आपके जन्मदिन की जब तक ये पेड़ रहेंगे। पेड़ कितना जरूरी है ये शायद हम लोग नहीं समझ पाए, उसी आज आप देख भी रहे हैं। मेन उद्देश्य हमारा इस टॉपिक को इसलिए करना है क्योंकि वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन हाल ही में आयोजित किया गया है और आपने देखा है कि यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा डिजिटल रूप से इसे की सम्मेलन को किया गया है। और डिजिटल रूप से इसलिए किया गया है क्योंकि आप जान रहे हैं कि कोरोना महामारी फैली हुई है, एक जगह से दूसरी जगह कोई जा ही नहीं पा रहा है। तो अभी जितनी भी मीटिंग हो रही, जो भी सम्मेलन हो रहे हैं, ये सभी आपके वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हो रहे हैं। और इसमें आप देखेंगे कि हमारे प्रधानमंत्री साहब ने भाग भी लिया। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी और इसमें देखेंगे एशिया में ये हमारा प्यारा भारत, और आप अपने पड़ोसियों को भी देख लीजिए, ये श्रीलंका हो गया, म्यांमार, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, और ऊपर आपका चाइना, पाकिस्तान और ये अफगानिस्तान। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा हमारी सीमा लगती है और अफगानिस्तान से सबसे कम। और संयुक्त राज्य अमेरिका की बात करें तो आप देखेंगे ये है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है, याद रखिए।
अब आप सोचिए तापमान बढ़ेगा अगर, तो आप सोचिए कि जो बर्फ जमी हुई है वो पिघलेगी और आप समझिए कई द्वीप डूब जाएंगे। समझ रहे हैं आप लोग। तो हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका ने डिजिटल रूप से वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है और इस जलवायु शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए ठोस कदम उठाने की जरूरत है। और याद रखिए, इससे आपके स्टेट PCS हो या सिविल सर्विस हो, इसके प्रीलिम्स हो या फिर आपका लिखित परीक्षा हो, आप देखते हैं निबंध में भी आपके क्वेश्चंस आते रहते हैं इसमें। ठीक है, इस तरह की टॉपिक जब भी आप कम से कम आप लोग एक न्यूज़पेपर जरूर फॉलो किया करिएगा। ठीक है, और आप देखिए कि अब तो आप लोग न्यूज़पेपर ऑनलाइन भी डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपके यहाँ नहीं मिलता है तो हिंदी मीडियम से आप तो आप दैनिक से जागरण या फिर आप देखिए आप लोग जनसत्ता, इन दोनों में से एक आप लोग फॉलो जरूर किया करिएगा। इसके बारे में कि इससे क्या होता है कि एक सामान्य जानकारी आपको मिलती रहती है कि देश दुनिया में क्या चल रहा है। और आप जानते हैं कि अधिकतर क्वेश्चंस आपके वहीं से पूछे जाते हैं जो चर्चा में रहा हो जो टॉपिक। ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने हाल ही में तेईस से बाईस से तेईस अप्रैल 2021 को वर्चुअली रूप से वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है। और आपसे कई बार ये वन डे एग्जाम में ही डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेगा या फिर आपका प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ ले कि जो अभी हाल ही में आपका वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन किया आयो, का आयोजन हुआ है, इसका नेतृत्व किसने किया है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने। इस वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन में पूरे विश्व के लगभग 40 नेताओं ने भाग लिया। और समझ सकते हैं कि जो जलवायु आपकी जो प्रॉब्लम है ये सबकी बराबर है। आप सोचें कि किसी एक देश की प्रॉब्लम है, इससे अगर नुकसान होता है तो हर देश को उठाने पड़ेगा। ठीक है, वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाले लीडर्स वैश्विक स्तर पर बड़ी अर्थव्यवस्थाओं का प्रतिनिधित्व करते हैं, जो अन्य बातों के अलावा जलवायु परिवर्तन के प्रति संवेदनशील हैं। और इस वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन में लीडर्स ने जलवायु शमन और अनुकूलन, प्रकृति आधारित समाधान, जलवायु सुरक्षा के साथ साथ स्वच्छ ऊर्जा के लिए तकनीकी नवाचार इत्यादि मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किया है। इसके अतिरिक्त आप देखें कि जलवायु परिवर्तन के मुद्दों के लिए जन धनराशि जुटाने का पर भी मंथन किया गया है। और नेताओं ने इस वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन में इस बात पर भी विचार विमर्श किया है कि राष्ट्रीय परिस्थितियों और स्थायी विकास प्राथमिकताओं को का सम्मान करते हुए दुनिया समावेशी और लचीले आर्थिक विकास के साथ जलवायु कार्य को कैसे कर सकती है। ज़्यादा दूर आप लोगों को नहीं जाना है, आप लोग आज से 10 साल पहले ही चले जाइए।
और आज के समय को आप लोग देख लीजिए, जमीन आसमान का फर्क है आज के और उस समय के में। आप देखते हैं कि गांव में तो आप देखते हैं कि आज अब कूलर लगाने लगे हैं लोग, पंखा का उपयोग करने लगे हैं। वरना आप सोचिए कि 10-12 साल पहले लोग को पंखा कूलर गांव में तो कोई व्यवस्था इस तरह की होती ही नहीं थी, पेड़ ही हुआ करते थे। ठीक है, इसमें प्रधानमंत्री, हमारे प्रधानमंत्री साहब ने क्या कहा है? संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा आयोजित वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई महत्वपूर्ण बातों का को उल्लेखित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन महामारी के आगे पूरी मानवता संघर्ष कर रही है और कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान आयोजित वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन हमें याद दिलाता है कि जलवायु परिवर्तन से संबंधित गंभीर चुनौतियां अभी खत्म नहीं हुई। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत ने अपनी विकास चुनौतियों के बावजूद स्वच्छ ऊर्जा और जैव विविधता को लेकर कई साहसिक कदम भी उठाए हुए। और हम देख रहे हैं कि नवीकरणीय ऊर्जा पर हम लोग विशेष ध्यान दे रहे हैं। ठीक है, भारत ने संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ मिलकर भारत अमेरिका जलवायु और स्वच्छ ऊर्जा एजेंडा 2030 साझेदारी शुरू की है और इससे निवेश जुटाने में मदद मिलेगी और स्वच्छ प्रौद्योगिकियों को बढ़ावा मिलेगा। वहीं भारत के की प्रति व्यक्ति कार्बन फुटप्रिंट वैश्विक औसत से करीब 60% कम है, क्योंकि हमारी जीवन शैली अभी भी स्थायी पारंपरिक प्रथाओं पर आधारित है। और आप समझ सकते हैं कि जो जितना विकसित होगा उसमें आप देखेंगे कि उतने ही अधिक लोग कार्बन उत्पन्न करेंगे। ठीक है, भारत ने 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से 450 गीगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य रखा है। नवीकरणीय का मतलब है कि आप सोचिए कि सौर ऊर्जा हो गई या फिर आप पवन ऊर्जा हो गई, जल ऊर्जा हो गई, क्योंकि आप जानते हैं कि कोयला हो फिर चाहे आपका कच्चा तेल हो, पेट्रोल ये पेट्रोल या डीजल की बात कर रहा हूँ, ये एक समय के बाद खत्म हो जाएंगे। और आप सभी लोग ये भी बेहतर तरीके से जानते हैं कि इन्हें बनने में हजारों साल लगते हैं और ख़त्म होने में आप समझ सकते हैं कितने जल्दी ख़त्म। तो आप समझिए कि आज से अगर आप कितने भी सालों बाद अगर ख़त्म हो जाते हैं तो हमें ऊर्जा की ज़रूरत तो पड़ेगी ना, तो उसके लिए हम लोग कोई दूसरा विकल्प उपलब्ध करवाएंगे, तो यही नवीकरणीय ऊर्जा है। ठीक है, और यह महत्वाकांक्षी लक्ष्य भारत की जलवायु परिवर्तन के प्रति प्रतिबद्धता को दर्शाता है। और इसके अतिरिक्त भारत ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन और एलईडी, लीड आईटी और आपदा रोधी बुनियादी ढांचे के लिए गठबंधन जैसी वैश्विक पहलों को भी प्रोत्साहित किया है। जलवायु परिवर्तन क्या है, अगर इसकी बात करें तो आपको याद होना चाहिए किसी स्थान की दीर्घकालीन मौसम संबंधी दशाओं जैसे आर्द्रता हो गई, वायुमंडलीय दबाव और तापमान के औसत को जलवायु कहते हैं। जब जलवायु में मानवीय एवं प्राकृतिक कारणों से परिवर्तन आ जाता है तो उसे हम लोग जलवायु परिवर्तन की संज्ञा दी जाती है।
और वर्तमान में आप देखेंगे कि मैं देखा जा रहा है कि मानवीय हस्तक्षेप की वजह से जलवायु में कई अवांछनीय परिवर्तन आ रहे हैं। ग्लोबल वार्मिंग गैसों के उत्सर्जन के कारण पृथ्वी का औसत तापमान काफ़ी बढ़ रहा है, इसे आप लोग भी अनुभव कर रहे होंगे। और जिसके कारण आप देखेंगे जलवायु परिवर्तन गंभीर होता चला रहा जा रहा है। और जलवायु परिवर्तन के तहत तापमान में बढ़ोतरी, बारिश का बदलना पैटर्न, तूफान एवं सूखा जैसे विनाशकारी घटनाएं शामिल हैं। और इन सभी घटनाओं का समाज के न केवल आर्थिक जीवन स्तर पर पब्लिक अन्य आयामों पर भी दीर्घकालिक प्रभाव देखने को मिलता है। आप समझते हैं कि सब लोग जानते होंगे कि एक समय सभी ऋतुआं अपने ऋतु अपने हिसाब से काम किया करते थे। आप जानते थे बरसात होती थी तो बरसात अच्छी होती थी। आज तो आप देखिए मालूम ही नहीं चलता है कि तूफान कब आ रहा है, बाढ़ कहाँ आ रही है, बरसात हो ही रही है या नहीं हो रही है। तो ये देख सकते हैं आप लोग सभी जलवायु परिवर्तन के ही परिणाम हैं। अगर हम लोग बात करें कि जलवायु परिवर्तन से निपटने हेतु वैश्विक यानी कि विश्व स्तर पर क्या प्रयास किए गए हैं, तो इसमें आप देखेंगे जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल आईपीसीसी, यह जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल है और जलवायु परिवर्तन से संबंधित वैज्ञानिक आकलन करने हेतु संयुक्त राष्ट्र का एक निकाय भी है। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन फ्रेमवर्क सम्मेलन, जिसे आप लोग UNFCCC के नाम से भी जानते हैं, यह एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जिसका उद्देश्य वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को नियंत्रित करना है। और यह समझौता आप देखेंगे जून उन्नीस सौ बानवे की पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान किया गया था। एक आप सुनते हैं पेरिस समझौता। वर्ष 2015 में ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लक्ष्य के साथ संपन्न पेरिस समझौते को ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए एक ऐतिहासिक समझौते के रूप में मान्यता प्राप्त है। अगर हम बात करें जलवायु परिवर्तन से निपटने हेतु भारत ने क्या प्रयास किए हुए हैं, तो जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना, जिसे आप लोग NAPCC के नाम से जानते हैं, इसे वर्ष 2008 में शुभारंभ किया गया था। उसे इस कार्य योजना में मुख्यतः आठ मिशन शामिल हैं। पहला आप देखेंगे राष्ट्रीय सौर मिशन, फिर आप देखेंगे विकसित ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन, फिर आप देखेंगे सुस्थिर निवास पर राष्ट्रीय मिशन, फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय जल मिशन, फिर आप देखेंगे सुस्थिर हिमालयी पारिस्थितिक तंत्र हेतु राष्ट्रीय मिशन, फिर हरित भारत हेतु राष्ट्रीय मिशन, सुस्थिर कृषि हेतु राष्ट्रीय मिशन, जलवायु परिवर्तन हेतु रणनीतिक रणनीतिक ज्ञान पर राष्ट्रीय मिशन और राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान एनडीसी भारत के लिए राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान के घोषित लक्ष्य को 2030 तक प्राप्त करना है। और अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संधि आईएसए भारत और फ्रांस द्वारा 30 नवंबर 2015 को पेरिस में शुरू की गई प्रथम संधि आधारित अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन है, जो 6 दिसंबर 2017 को अस्तित्व में आया था। One sun one world one grid परियोजना आईएसए के साथ ही भारत ने one sun one world world one grid परियोजना के तहत अक्षय ऊर्जा संसाधनों को आपस में जोड़ने के लिए वैश्विक पारिस्थितिक तंत्र के निर्माण की एक पहल भी शुरू की गई है। तो ये सभी हमारे भारत के द्वारा कदम उठाए गए हैं। अगर आप कभी निबंध लिखने के लिए आता है या फिर आंसर लिखने के लिए आता है और इस तरह के टॉपिक से हमेशा आपके क्वेश्चंस बनते रहते हैं, तो उसमें आप लोग इनका उपयोग कर सकते हैं इन आंकड़ों का, ठीक है, कि भारत ने क्या प्रयास किए हैं और विश्व में क्या प्रयास किए गए, किस तरह के प्रयास किए गए हैं। तो यही आपके महत्वपूर्ण पॉइंट है वैश्विक जलवायु शिखर सम्मेलन से। इन्हीं के बारे में आप लोग याद रखिए। हो सकता है कि अगर क्वेश्चन आए तो आराम से आप लोग इन्हीं में से सॉल्व भी करने की स्थिति में पहुंच जाएंगे, ठीक है।